आरक्षण पर छिड़े रण की और इसके राजनीतिक असरात की। लंबी लड़ाई चल रही है ये। सत्ता पक्ष विपक्ष आमने सामने है। सत्ता पक्ष में भी कुछ धड़े खुद सवाल पूछते दिखाई भी दे रहे हैं। और इसमें एक नया अध्याय आज बिहार में जुड़ गया। बिहार में नेता जो प्रतिपक्ष हैं, तेजस्वी यादव सबसे बड़े चेहरा वहां पर विपक्षी गठबंधन की, आज वो सड़कों पर उतरते दिखाई दिए। और उसकी वजह क्या थी कि जो आरक्षण पैंसठ फीसदी आरक्षण देने का फैसला बिहार सरकार ने किया था पिछले साल, आपको ध्यान होगा गांधी जयंती 2 अक्टूबर को जातिगत जनगणना के आंकड़े जारी किए गए थे और उस आंकड़े में बताया गया था कि दरअसल छत्तीस फीसदी जो बिहार की आबादी है वो अति पिछड़ा वर्ग में गिनी जा सकती है, जबकि पिछड़े वर्ग की आबादी सत्ताईस फीसदी है। प्रदेश की कुल आबादी का सत्ताईस फीसदी, यानी कि आंकड़ा तिरसठ फीसदी हो जाता है। और उसके बाद सरकार ने जो एक लक्ष्मण रेखा उन्नीस सौ बयानवे से बनी हुई है इंदिरा साहनी केस में कि आरक्षण पचास फीसदी से ज्यादा नहीं होना चाहिए, हालांकि केंद्र सरकार ने ही अब सीमा लांघ दी है। अब दस फीसदी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को, आर्थिक रूप से जो पिछड़े लोग हैं उन्हें आरक्षण दिया जा रहा है दस फीसदी। तो ये दस फीसदी आरक्षण मिलने के बाद आंकड़ा हो जाता है साढ़े उनसठ फीसदी। पर हम बिहार की बात कर रहे थे। बिहार में जातिगत जनगणना के आंकड़े आने के बाद बदलाव किया गया। जो आरक्षण दिया जा रहा था वहां पर पहले जो अनुसूचित जाति है यानी कि एससी सोलह फीसदी आरक्षण था, इसे बढ़ाकर बीस फीसदी कर दिया गया इक्कीस नवंबर 2023, पिछले साल की बात कर रहा हूं। एक फीसदी अनुसूचित जनजाति एसटी को जो आरक्षण था वो दो फीसदी कर दिया गया। बैकवर्ड कास्ट को, पिछड़े समाज को पंद्रह फीसदी से बढ़ाकर अट्ठारह फीसदी आरक्षण दिया गया और अति पिछड़ों को अट्ठारह की जगह पच्चीस, और यह आंकड़ा कुल मिलाकर पैंसठ फीसदी हो गया। लेकिन इसी साल बीस जून को चुनाव के बाद, तारीखों पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, चार जून को नतीजे आए, लेकिन बीस जून को पटना हाई कोर्ट ने इस आरक्षण को खारिज कर दिया। सुप्रीम कोर्ट में गई है बिहार सरकार, रोक लगाने से इनकार कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने। हाई कोर्ट के फैसले पर अंतिम सुनवाई इसी महीने होनी है। तो अब क्या कह रहे हैं तेजस्वी यादव कि नौवीं अनुसूची में डाल दीजिए, नाइन्थ शेड्यूल में डाल दीजिए।
आरक्षण को। अब आप कहेंगे कि ये नाइन्थ शेड्यूल में डालने से क्या होगा? नाइन्थ शेड्यूल में डालने से क्या होगा कि जैसा तमिलनाडु में है, वहाँ पर जो आरक्षण है, उसकी सीमा 50 फ़ीसदी से बढ़ाकर उनहत्तर फ़ीसदी कर दी गई थी, लेकिन उसे नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया गया। और नाइन्थ शेड्यूल में डलने से उसकी अदालती समीक्षा नहीं हो सकती, तो वहाँ आरक्षण बरकरार है। अब तेजस्वी यादव इसमें राजनीतिक घेराबंदी कर रहे हैं। कहने को अब डबल इंजन सरकार है, बैसाखियों की सरकार है केंद्र में, क्योंकि बीजेपी के पास अपने दम पर बहुमत तो है नहीं, तो जेडीयू की ज़रूरत है और टीडीपी की, खास इन दो दलों की। और जेडीयू के मुख्यमंत्री हैं nitishkumar, तो यहाँ पर केंद्र और राज्य सरकार कदमताल करे तो नौवीं अनुसूची में डाला जा सकता है। और इसी बात को लेकर सड़कों पर उतरे हैं और गूंज है ही, जितनी आबादी उतना हक। लगातार Rahul Gandhi विपक्ष के सबसे बड़े चेहरा ये दावा करते घूम रहे हैं, जातिगत जनगणना की पैरवी भी कर रहे हैं, और बीच में कुछ ऐसे मुद्दे भी मिले हैं कि दो राज्य जहाँ पर आरक्षण की, मंडल की राजनीति की सबसे ज्यादा गूंज सुनाई दे रही है, नब्बे के दशक में भी सुनाई दी और अब भी सुनाई दे रही है, वो है बिहार और उत्तर प्रदेश। कुल मिलाकर 120 लोकसभा सीटों के प्रदेश, 80 उत्तर प्रदेश की, 40 बिहार की। तो यहाँ पर आरक्षण अब लागू कीजिए। और इसके अंदर खेल क्या हो रहा है कि बीजेपी ने जो एक गठबंधन बनाया हुआ है मंडल कमंडल की, जो वो कदमताल करने की कोशिश कर रहा है, इसमें सेंधमारी की इंडिया गठबंधन ने, विपक्ष ने 2024 के लोकसभा चुनाव में, लेकिन फिर से कुछ दरारें दिखने लगी हैं। और इसमें दो बातें जिनका मैं अभी जिक्र करने वाला था। लैटरल एंट्री, यूपीएससी ने, संघ लोक सेवा आयोग ने एक विज्ञापन निकाला कि भाई 45 नौकरियाँ हैं, जॉइंट सेक्रेटरी, डायरेक्टर और उप सचिव पद की, इसमें आरक्षण लागू नहीं था। विपक्ष ने तो हल्ला काटा ही काटा, लेकिन अहम घटक मोदी सरकार के टीडीपी और जेडीयू के बाद सबसे बड़े घटक अगर हम कहें, शिवसेना एकनाथ शिंदे गुट को जोड़ ले तो चौथे नंबर के हो जाएँगे, चिराग पासवान, उन्होंने कहा यह तो बिल्कुल गलत हुआ है, ये नहीं होना चाहिए इस तरह से लैटरल एंट्री और जातिगत जनगणना को लेकर कि हम तो उसके पक्ष में हैं, ये बात लगातार कहते आ रहे हैं चिराग पासवान।
इसमें एक कड़ी और जुड़ी, यह उत्तर प्रदेश में दो हफ़्ते पहले की बात है। इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने उनहत्तर हज़ार सहायक शिक्षक जो भर्ती हुई थी साढ़े चार साल पहले, मेरिट को खारिज कर दिया, यानी कि वो नौकरी खत्म, नई मेरिट लिस्ट आएगी। और इसमें आरोप क्या था कि उन्नीस हज़ार जो पद थे, जो दलितों और पिछड़ों को जाने चाहिए थे, वो दरअसल अगड़ों को बांट दिए गए। दलितों को पिछड़ों को कुछ मिला ही नहीं। अब केशव प्रसाद मौर्य तो चलिए, उनकी अपनी राजनीति चल रही थी, वो प्यादे बने हुए थे। अमित शाह और योगी आदित्यनाथ के बीच में जो सीधे आर पार की लड़ाई होती दिखी थी कुछ वक्त तक, उन्होंने कहा कि नाइंसाफी हो रही थी इनके साथ, दलितों और पिछड़ों के साथ, अब इंसाफ होगा। लेकिन बड़े बयान कहाँ से आए? संजय निषाद मंत्री हैं योगी सरकार में, ओम प्रकाश राजभर मंत्री हैं, पिछड़े तबके के बड़े नेता हैं, अनुप्रिया पटेल केंद्र में मंत्री हैं। उन्होंने कहा यह बहुत गलत हो रहा है, सोलह दुनी आठ का आंकड़ा अफसर पढ़ा रहे थे और सरकार उनकी बात मान रही थी, यह कतई नाकाबिले बर्दाश्त है। दलित विरोधी, पिछड़ा विरोधी एक छवि बनती जा रही है सरकार की, और लगे हाथों जातिगत जनगणना की यहां भी पैरवी कर दी गई। अब यहां पर सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया जातिगत जनगणना को लेकर, अभी बिहार वाले मामले पे तो फाइनल सुनवाई होनी है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा कि जातिगत जनगणना करवाने का अधिकार जो है वो केंद्र सरकार का होता है। अभी तक बीजेपी अपना पल्ला झाड़ लेती है कि अरे बिहार में भी सर्वसम्मति से प्रस्ताव पास हुआ विधान परिषद में एक बार एक बार विधानसभा में, तो हम भी उसमें पार्टी थे, हमने भी कहा कि जातिगत जनगणना लागू होनी चाहिए। लेकिन जातिगत जनगणना सिर्फ केंद्र सरकार करवा सकती है, बाकी जातीय सर्वे करा सकते हैं। और सर्वे में अगर बढ़ाई जाए सीमा रेखा, आरक्षण बढ़ाया जाए, तो कोर्ट का इंटरवेंशन आ जाता है। वो जाटों का आरक्षण हो, मराठा आरक्षण हो, गुर्जरों का आरक्षण हो, मैं हरियाणा, राजस्थान, महाराष्ट्र, इन तमाम राज्यों का जिक्र कर रहा हूं, सरकारों ने बढ़ाई भी, बाद में रोक दी गई। पर अब दरअसल बात बहुत आगे बढ़ गई है क्या? और इसीलिए मैंने शुरुआत में ही जिक्र कर दिया कि अब केंद्र सरकार ने ही जब ईडब्ल्यूएस और पैमाना भी आठ लाख, आठ लाख कमाने वाला, सड़सठ हजार रुपए प्रति महीने से कम कमाने वाला आर्थिक रूप से पिछड़ा माना जाता है। दस फीसदी ही लोग इस देश में पच्चीस हजार से ज्यादा कमाते हैं महीने में, पर वो अलग डिबेट है।
अब चिराग पासवान ने थोड़ी आंखें दिखाई तो अमित शाह, बीजेपी के रणनीतिकार, बीजेपी के चाणक्य, पशुपति पारस, उनके चाचा से बात करने लगे। खबरें फ्लोट कर रही हैं सत्ता के गलियारों में, अफवाहों का बाजार भी गर्म है। तीन सांसद उनके पार्टी छोड़ सकते हैं। तो ये एनडीए का जो कुनबा है, गठबंधन धर्म, आरक्षण के इस प्रण और गठबंधन के धर्म में भी आपस में खींचतान होती दिखाई दे रही है क्या? इसी पर आज हम चर्चा करने वाले हैं। और ऐसे में आज का सीधा सवाल, और पहला सवाल मैंने कहा ना नया अध्याय जुड़ रहा है, आरक्षण का जिन नई राजनीति का हिस्सा अब भिन्न। अब ये नई राजनीति जो आई है, ये नब्बे के दशक वाली फिर से राजनीति रिविजिट कर रही है क्या, और इसमें आरक्षण का पुट और बढ़ गया है। और बिहार यूपी का सच, जाति आरक्षण ही सत्ता का कवच। जाति यानी कि जातिगत जनगणना और उसकी बिना पर आरक्षण, यही सत्ता का सुरक्षा कवच बनता दिखाई दे रहा है क्या? और ये लड़ाई अब आने वाले दिनों में कैसे अनफोल्ड करती है, इसी को क्या हमें ट्रैक करने की जरूरत भी होगी।